धार जेले के कुक्षी तेसिल अंतरगत आनने वाले डूप परभावीत ग्राम निसरपूर में भाजप्या कारे करताओं के बिनर तले अब सरदार सरोवर के बेक वाटर लेवल में डूप परभावीतों की समस्या का नज़रा करण आज दिनांक तक नहीं हुआ है 2017 से डूप परभावीतों को निसरपूर से बेघर कर पुनरवास पर लाकर बसा दिया मगर प्रदेश की मुख्या सिवरासियर चोहान के आदेश अनुसार आज दिनांक तक अनुदान राशी 5,80,000 रुपे प्रत्ते पट्टा धारी को नहीं मिले जिसके चलते आज भारती जं ने मीटिंग करके कल से विस्तापन के खिलाब करमी कंसन पर जा रहे हूँ हम इसलिए कि निसरपूर बान में निसरपूर सरदार सरोर बान में डूब में बड़ा गाओं है और यहाँ पर बहुत बारी समस्या है 5,80 और विस्तापन के संबन में दिये यह पेकेज के लिए इसलिए हम निसरपूर ग्रामवासी प्रभावितों के हीत में विगत 37 वर्षों लड़ाई लड़ते आ रहे लेकिन पीछले चार वर्षों से डूब गए निसरपूर बान से प्रभावित लोगों की लड़ाई के लिए भारती जंता पाइटी नगर इकाई के बेनर तले हम क्रमिक धरना अनिश्चित कालिन धरना देंगे क्या कारण रहा कि कल से क्रमिक अंसन पर जा रहे है सरदार सरव और परियोजना के अंतरगत हमारा ग्राम निसरपूर सबसे डूब प्रभावाइद बड़ा गाउं है और यहां पर जो मानिय मुख्यमंत्री सिवरासी जी चौहान का जो पुनरवास पेकेज 5,80,000 रुपे जो ते वह उसके लिए हमारे गाउं के बहुत से इसे परिवार है जो आज भी डूब शेत्र में निवास कर रहे है और कुछ परिवार इसे है जिनोंने बेंग से करजा लेकर अपने मकान बना कर यहां परे रहे हैं तो उन वेक्तियों के लिए हम सभी नगरवासियों का फर्ज बनता है और हम तब भारती जनता पार्टी के कार्यकरताओं का भी फर्ज बनता है कि यह से परिवार जो आज डूब के छेत्र मेरे रहे है तो उन्हें सासन के जो पुनरवास पेकेज है उन्हें पांच लाक अस करेंगे और हम माने मुख्यमंत्री जी से कहना चाहते हैं कि तुरंत इस पर आप विचार करके जो प्रभाईद परिवार इन्हें पुनरवास का पांच लाग का जो पुनरवास पेकेजिए वो प्रदान करें हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें